पिछले कुछ समय से देश में बहुसंख्यक हिंदुओं की धार्मिक भावनाओं को आहत करते हुए भड़काऊ नारे लगाने के साथ ही उपद्रव की घटनाएँ बढ़ती जा रही है। इसी के विरोध में हिंदू संगठन लगातार ज्ञापन और प्रदर्शन कर रहे हैं। इसी के तहत सोमवार को अंतर्राष्ट्रीय हिंदू जागरण परिषद ने इंदौर में कलेक्टर कार्यालय पर राष्ट्रपति के नाम एक ज्ञापन दिया। देखिए एक खास रिपोर्ट। अंतर्राष्ट्रीय हिंदू जागरण परिषद व राष्ट्रीय बजरंग दल भारत देश में बहुसंख्यक हिंदू समाज की भावनाओं को आहत करने वाले अपराधियों की गिरफ्तारी की मांग को लेकर आंदोलन कर रहा है। इसी के तहत इंदौर में भी संगठन के पदाधिकारियों ने कलेक्टर कार्यालय पहुंचकर राष्ट्रपति के नाम एक ज्ञापन सौंपा। अंतर्राष्ट्रीय हिंदू परिषद के अनुसार देश के बहुसंख्यक हिंदू समाज अपनी धार्मिक आस्था, अपने आराध्य पर टिप्पणियाँ और अपमान से बेहद आहत और आक्रोशित हैं। योजनाबद्ध तरीके से राजनैतिक व कट्टरपंथी समूहों द्वारा हिंदू देवी देवताओं का अपमान कर बहुसंख्यक हिंदू समाज को अपमानित करने का कार्य किया जा रहा है।
राष्ट्रीय बजरंग दल के माध्यम से माननीय कलेक्टर महोदय को महामहिम राष्ट्रपति महोदया के नाम हमने एक ज्ञापन प्रेषित किया है, जिसके अंदर हमने ये मांग की है कि इस देश के अंदर जितने भी लोग हैं जो धार्मिक टिप्पणी करके बहुसंख्यक हिंदू समाज की भावनाओं को आहत करते हैं, देवी देवताओं का अपमान करते हैं और उनके खिलाफ पहले से प्रकरण दर्ज है, उन सबके ऊपर सख्त कार्रवाई की जाए और उन्हें गिरफ्तार किया जाए। जिस तरीके से तरह तरह के मैसेज, तरह तरह के वीडियो बना करके और गला काटने की जो धमकी दे करके हिंदू समाज को दहशत की ओर ले जाया जा रहा है, इस तरीके से हिंदू समाज में आक्रोश व्याप्त है। हिंदू समाज इसके लिए उग्र आंदोलन करने की भी तैयारी कर सकता है। हमारा महामहिम राष्ट्रपति महोदया से कलेक्टर माध्यम कलेक्टर साहब के माध्यम से हमने जो आग्रह किया है कि जितनी भी राज्य सरकार है वो लॉ एंड ऑर्डर को फॉलो करने में, उसको लागू करने में नाकाम साबित हो रही है। इसमें माननीय राष्ट्रपति महोदया अपना हस्तक्षेप करें और देश के अंदर जो सौहार्दता और जो शांति और सद्भाव बना रहे उसके लिए राज्य सरकारों को निर्देशित करें। जितने लोग धार्मिक टिप्पणी करके बहुसंख्यक हिंदू समाज को आहत करने का कार्य कर रहे हैं, उनके वीडियो में उनको चुन करके और उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। और ओवैसी और मुनव्वर फारूकी, जिन्होंने लगातार हिंदू समाज के देवी देवताओं के खिलाफ अभद्र टिप्पणी की है, उन्हें तुरंत गिरफ्तार किया जाए।
ज्ञापन में धार्मिक भावना भड़काने वाले आरोपियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की मांग भी की गई है। Bureau report, MP news.